तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung galaxy में जो bixby होता है दोस्तों, bixby के अंदर एक नया अपडेट आया। उस नए अपडेट के साथ कुछ नए फीचर को वहां पर जोड़ा गया है। क्या ये नया अपडेट है और क्या नए फीचर को वहां पर जोड़ा गया है, आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं बताने वाला हूँ bixby के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए आपको जाना होगा यहाँ पर गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ जाना है थ्री डॉट्स पे और यहाँ जाना है मैप्स पे। मैप्स में जाने के बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर ये अपडेट मिल रहा होगा bixby का, ये नया अपडेट आपको मिल रहा होगा। यहाँ पर आप देखेंगे ये अपडेट का वर्जन है three point two point two five point one eight इस अपडेट का वर्जन है, जो कि एक अगस्त दो हज़ार बाईस को रोल आउट किया गया था, जो कि 53 MB का है। ये जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ, ये फ्लैश मोबाइल मतलब जो नॉर्मल मोबाइल होते हैं मिड रेंज में उसमें कम आता है, पहले प्रीमियम फोन्स में आता है, उसके धीरे धीरे नीचे रोल आउट होता है। मेरे पास ये कल की डेट में ही रोल आउट किया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे इस अपडेट में क्या नए चेंजेस किए गए। मैं पहले तो उसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ और अपडेट पे क्लिक कर देता हूँ। तो फाइनली दोस्तों अपडेट होने के बाद हमें कर लेना है इसको ओपन। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपको ऐसा यहाँ पर इंटरफेस दिखाई देगा। तो सबसे पहला अपडेट यहाँ पर ये दिया गया है, आप यहाँ पर उसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ थ्री डॉट्स में जाएंगे। यहाँ पर आपको प्री डिमांड रिकमेंडेड कमांड बताई गई है, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। लाइक आपको गुड मॉर्निंग पे कोई कमांड को सेट करना है, आप उस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, गुड मॉर्निंग जैसे ही मैं बोलूँ उसमें क्या चीज़ ऐड हो जाए या फिर वो क्या चीज़ बता दे। लाइक मैंने यहाँ पर सेट कर दिया what is today date, या फिर सब चीज़ यहाँ पर सेट कर दिया। इसको मैंने सेव कर दिया है ना, इसको मैंने यहाँ पर सेव कर दिया, ये सेव हो गया है। अब ये वर्क करेगा, कैसे वर्क करेगा मैं आपको बताता हूँ। है bixby, है bixby, good morning,
You have Do Not Disturb turned off. Do you agree to provide location data to Bixby News to process requests?
yes yes agree agree.
Here are the latest news.
तो जैसे कि मैंने गुड मॉर्निंग बोला, वो ऑटोमेटिक जो भी उसके पास एट जो कमांड थी ऑटोमेटिक रन हो गई है।
Today, Sunday, August 7th.
मतलब कि जो आप कमांड देंगे उसके अंदर आपने जितने भी वहां पर वो करके रखी होंगी सेट टाइम सेट आपने टास्क करके रखे होंगे, वो ऑटोमेटिक पूरे कर देगा।
30 degrees right now.
तो आप देख रहे हैं ये पूरी तरह से यहाँ पर रन हो चुके हैं।
There aren't any severe weather alerts.
तो ये होता है bixby का पहले रिकमेंड वाला, और ऐसे ही आप अपने खुद का भी बना सकते हैं कमांड। कैसे, आपको यहाँ थ्री डॉट्स पे जाना है या क्यूब कमांड में आना है। आपको यहाँ पर रिकमेंड में और भी मिल जाएंगे, अगर आपको और कोई भी बनाना है तो आप बना सकते हैं, तो वो आप बाद में देख लेना। यहाँ माई कमांड में आके आपको यहाँ प्लस पे क्लिक करना है। प्लस पे क्लिक करके आपको जो भी यहाँ पर बनाना है, लाइक मुझे यहाँ पर मैंने बना दिया हाई Sunny, मैं एक नॉर्मल सी बता रहा हूँ, या फिर मैंने यहाँ पर लिख दिया सेल्फी। आप चाहे यहाँ पर बोल के भी लिख सकते हैं। मैंने सेल्फी लिखा और मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कमांड कर ली। कमांड पे आने के बाद मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया कैमरा, मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया कैमरा, ठीक है। कैमरा सेलेक्ट करने के बाद मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया टेक का सेल्फी। अब ये हो गया। अब मैंने इसको यहाँ पर सेव कर दिया। सेव करने के बाद अब क्या होगा, है bixby सेल्फी, तो आप देखेंगे वो ऑटोमेटिक रन हो जाएगी और मेरी सेल्फी ऑटोमेटिक खिंच जाएगी। तो ये भी, ये भी आपका फीचर है जो कि नया ऐड किया गया है, ये हमने खुद क्रिएट किया है, तो इसको हमारा माई कमांड में आ जाएगा। आप क्विक कमांड में देखेंगे तो ये माई कमांड में आ जाएगा। आप यहाँ पर बहुत सारी कमांड बना सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो फीचर है वो ये है। उसके बाद दोस्तों सेकंड जो फीचर दिया गया है उसके लिए मैं आपको यहाँ थ्री डॉट्स में ले जा रहा हूँ, वापस आपको सेटिंग पे ले जा रहा हूँ। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ जाना है इसमें, और आपको यहाँ पर दो स्टाइल दे दी गई है। आप देख सकते हैं ये स्टाइल आपको यहाँ पर दे दी गई है।
Hi, my name is Bixby.
Hi, my name is Bixby.
तो ये यहाँ पर दो वॉइस स्टाइल दे दी गई हैं। अगर आप यहाँ लैंग्वेज आपने दूसरी कंट्री करी होगी तो आपको यहाँ पर अलग-अलग बहुत सारी दिख रही होगी, पर यहाँ पर आपको दो स्टाइल यहाँ पर दे दी गई हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको और कुछ चेंज नहीं किया गया, यहाँ पर सब नॉर्मल है, यहाँ कुछ चेंज नहीं किया गया, बस वहीं पर वहां पर चेंज किया गया था। उसके बाद यहाँ से बाहर आएंगे, बाहर आने के बाद आपको यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कन्वर्सेशन हिस्ट्री भी दे दी गई, जैसा कि उसमें लिखा था आपने कब कब क्या क्या चीज यूज करी है आपको सब बता देगा, कब का लास्ट डेटा भी होगा तो बता देगा। लाइक मैंने कब यूज करा था, मार्च 10 को मैंने इतनी सारी चीजें यूज करी थी, उसके बाद मैंने इसको यूज नहीं करा तो नहीं बताएगा। अभी मैंने इसको यूज करा है तो अभी की डेट वहां पर आ जाएगी टुडे। तो ये पूरी हिस्ट्री बताएगा कि आपने कब कब bixby को यूज करा। अगर आप नहीं चाहते उसको डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर डिलीट और क्लियर और भी कर सकते हैं। तो ये तीसरा फीचर यहाँ पर ये है। उसके बाद दोस्तों फोर्थ फीचर क्या दिया गया है, यहाँ पर वापस मैं ले जा रहा हूँ। यहाँ पर मैंने आपको तीन फीचर बता दिए। फोर्थ फीचर क्या क्या दिया है, यहाँ पर आप टेक का स्क्रीनशॉट, टाइमर, सेटिंग का टाइमर, प्रोसेसिंग is done, ये सब आप विदाउट नेट के भी कर सकते हो और विदाउट सर्वर पे डेटा भेजे भी, ये सब ऑटोमेटिक काम कर लेता है। कैसे, hey Bixby taking a screenshot, तो ये विदाउट पे सर्वर पे जाके वो ऑटोमेटिक ये वाला काम कर लेते हैं। तो ये कमांड ऑटोमेटिक काम हो जाती है दोस्तों। यहाँ पर चार मैंने आपको फीचर बता दिए, कुछ ऐसे फीचर हैं जो कि इसमें नहीं दिए, जैसे यहाँ पर लिखा भी हुआ था। कुछ फीचर आपको अवेलेबल होंगे Galaxy S two, Z Z flip three and Z fold three पे। ये वाला फीचर मैंने सबसे जो पहले लिखा था, turn on skip speak Speak seamlessly to get a verbal cues, ये मुझे नहीं मिला। बाकी चार फीचर मिले जो कि बहुत अच्छे थे, जो कि मैंने आपको बताया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, और अगर आपको लगता है उसमें मेरी कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी सकते हैं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके भी बता सकते हो या कमेंट करके भी बता सकते हैं कि आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी। और सबसे ज़रूरी चीज़ दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe करना ना भूलें, और हो सके तो नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। तो thank you दोस्तों।